Hi everyone, this is Komal Yadav. आज के क्लास में हम लोग पढ़ेंगे transport of food. तो हमने डाइजेशन का जितना भी पोर्शन था पीछे का हमने सारा कंप्लीट कर लिया। कैसे हमारे माउथ के अंदर food जाता है, फिर फेरिंग्स के होते हुए इसोफेगस के अंदर आता है, फिर इसोफेगस से स्टमक में जाता है, फिर उसमें फोर टू फाइव आवर तक स्टोर रहता है, फिर स्मॉल इंटेस्टाइन, फिर लार्ज इंटेस्टाइन, फिर उसके बाद जो है rectum में थोड़ी देर के लिए रहता है, फिर उसके बाद एनएस के द्वारा निकाल दिया जाता है। तो फिर हमने ये सारे प्रोसेस देख लिए, लीवर, पैनक्रियाज कौन कौन से जूस सिक्रेट करते हैं, कौन कौन से एंजाइम होता है उसमें प्रेजेंट होता है, और किसी भी प्रोटीन का डाइजेशन कैसे होता है, फैट का डाइजेशन कैसे होता है, स्टार्च का डाइजेशन कैसे होता है, हमने सारे पीछे के क्लास में देख लिया। अगर आप लोगों को नहीं पता है तो आप पीछे का क्लास देखें। आज के क्लास में हम स्टार्ट करेंगे transport of food. तो हमारे बॉडी के अंदर food जो है, मतलब उसका transport जो है बॉडी के अलग-अलग पार्ट में वो कौन से प्रोसेस के थ्रू होता है। तो चलिए एक नज़र डालते हैं बोर्ड की तरफ। तो ये देखिए, transport of food में यहाँ पे जो हमारे सोडियम आयंस होते हैं वो प्राइमरी एक्टिव transport की थ्रू होता है। एक्टिव transport का कहने का मतलब क्या हुआ, उसमें एटीपी का यूज़ हो रहा है, मतलब एनर्जी की यूज़ हो रही है। और गैलेक्टोज, गैलेक्टोज जो होता है वो secondary active transport with sodium के साथ होता है। तो इस दोनों प्रोसेस में एटीपी की यूज़ हो रही है क्योंकि ये एक्टिव transport है। फिर बात करें फ्रक्टोज की जो transport है वो होता है carrier protein without ATP. Carrier protein यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, यहाँ पे ये तो है आपका सो प्राइमरी एक्टिव साइट, उसके थ्रू हो। फिर यहाँ पे जो है फ्रक्टोज, फ्रक्टोज मतलब ग्लूकोज और एमिनो एसिड, इसका जो है transport जो है वो फैसिलिटेड transport के थ्रू भी होता है। तो यहाँ पे पर, ये होता है फैसिलिटेड transport के थ्रू, यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं कैरियर प्रोटीन जो इसको पास कराने में हेल्प करता है। यहाँ पे एटीपी का यूज़ नहीं होता है। फिर बात करें लिपिड की, तो लिपिड ये है ग्लूकोज प्लस एमिनो एसिड, इसका जो transport होता है, एक मिनट माइक थोड़ा ठीक कर लें। इसका जो transport, लिपिड का जो transport होता है वो सिंपल डिफ्यूज़न के थ्रू होता है विदाउट प्रोटीन। इसमें भी कोई प्रोटीन यूज मतलब एटीपी यूज नहीं होता है विदाउट एटीपी। फिर बात करें वाटर की, तो ये ऑस्मोसिस के थ्रू होता है और आयंस जितने भी पॉजिटिव आयन होते हैं वो प्राइमरी एक्टिव साइट और जिसमें एटीपी यूज होता है प्राइमरी एक्टिव transport के द्वारा होता है। और निगेटिव जैसे कि बाइकार्बोनेट एंड क्लोराइड आयन, ये पैसिव transport के थ्रू होता है विदाउट एटीपी, इसमें एटीपी का यूज नहीं होता है। फिर अगर हम बात करें पीईएम, पीईएम मतलब प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन। इसमें इस केस में क्या होता है, इसमें दो केस आते हैं, जैसे कि एक मैरेस्मस और एक क्वाशियोरकर। क्वाशियोरकर में मैरेस्मस किस कंडीशन में हो जाता है, जिस कंडीशन में अगर हमें डिफिशियंसी हो जाए फूड की, कार्बोहाइड्रेट एंड फैट की, प्रोटीन की और एनर्जी की, उस कंडीशन में बच्चे जो है वो मैरेस्मस के शिकार हो जाते हैं और ये जो है वो एक ईयर के बच्चे में ही होता है। और बात करें क्वाशियोरकर की तो वो एक से पाँच साल के बच्चों में होता है due to deficiency of protein. इसमें ओडिमा प्रेजेंट होता है, मतलब जो पेट बाहर निकल आते हैं, और इसमें ओडिमा प्रेजेंट नहीं होते। इसमें वेस्टिंग ऑफ मसल्स, लिम्ब के जो जितने भी मसल्स होते हैं वो सारे, वो जैसे आपको हम यहाँ पे डायग्राम बना के दिखाएं, ये पूरा सूख जाता है, उसका हाथ पैर वगैरह सब कुछ सूख जाता है। और इस कंडीशन में जो होते हैं वो बच्चे के पेट बाहर निकल आते हैं। यह प्रोटीन की डिफिशियंसी के कारण होता है। अगर इन children one point one to five year old के बच्चे में होता है। अगर हम बात करें फूड की तो जैसे फैट, प्रोटीन एंड कार्बोहाइड्रेट में कितने कैलोरी एनर्जी प्रेजेंट होते हैं, तो इसमें फैट में nine point nine point zero kilo calorie और प्रोटीन में फोर एंड कार्बोहाइड्रेट में फोर। तो प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन में देखिए कौन कौन सा बीमारी आता है, तो मैरेस्मस एंड क्वाशियोरकर। अगर ये अगर आपको food, carbohydrate and protein and protein energy, ये कार्बोहाइड्रेट और फैट, इस सब की डिफिशियंसी हो जाए तो मैरेस्मस रोग होता है। इस कंडीशन में हमारे हाथ के जितने भी मसल्स होते हैं, हमारे बॉडी के जितने भी बोन्स वगैरह होते हैं, उसमें से सारे मसल्स जो होते हैं, मांसपेशी जो होते हैं, वो सारे सूख जाते हैं, उसमें कुछ नहीं होता है, सब कुछ का वेस्ट हो जाता है, सब मसल्स वेस्ट हो जाते हैं। लेकिन इस कंडीशन में ऐसा नहीं है, ये डिफिशियंसी होता है प्रोटीन की कमी के कारण और ये एक से पाँच साल के बच्चों में होता है और इस कंडीशन में बच्चे के पेट बाहर आ जाते हैं। तो फिर इससे एक बार देखते हैं transport ऑफ food, जिसमें गैलेक्टोज, फ्रक्टोज एंड लिपिड का transport कैसे होता है। तो गैलेक्टोज यहाँ पे होता है secondary active transport with sodium ion के साथ। ये यहाँ पे गैलेक्टोज का जो transport होता है वो सेकेंडरी एक्टिव transport के साथ होता है और सोडियम आयंस का प्राइमरी एक्टिव transport के साथ। फ्रक्टोज में फैसिलिटेटेड transport के थ्रू और लिपिड का सिंपल डिफ्यूजन एंड वाटर का ऑस्मोसिस के थ्रू और आयंस का प्राइमरी एक्टिव transport के थ्रू और निगेटिव आयंस जो होते हैं उसके पैसिव transport के थ्रू। फिर PEM protein energy malnutrition, जो कि डिफिशियंसी, जो हमारे बॉडी में अगर प्रोटीन वगैरह की डिफिशियंसी हो जाती है, जिसके कारण ये मैरेस्मस एंड क्वाशियोरकर disease हमको देखने को मिलता है। तब तक के लिए इसको नोट करें या फिर स्क्रीनशॉट लें।
हमने क्वाशियोरकर एंड मरेस्मस के बारे में तो देख लिया। अब देखेंगे जो कुछ डिसऑर्डर जो है जो digestive system में हो जाते हैं वो कैसे होते हैं। तो inflammation of the intestinal tract, intestinal tract में जो इन्फ्लामेशन जो हो जाता है, मतलब आंतीय जो वो होता है, आंतीय गुहा, उसमें जो इन्फ्लामेशन हो जाता है वो किस कारण से होता है? तो वो बैक्टीरिया और वायरस के इन्फेक्शन के कारण होता है। Infection caused by the parasites, और जो पैरासाइट्स के द्वारा जो इन्फेक्शन होता है, जैसे कि tape worm, round worm, thread worm and hook worm and pin worm. तो ये जो है digestive system में ये disorder inflammation of the intestinal tract में बैक्टीरिया, वायरस एंड कुछ पैरासाइट्स के द्वारा भी होते हैं, जैसे tape worm, round worm, thread worm, hook worm, pin worm, ये सारे पैरासाइट्स हैं, मतलब परजीवी। जॉन्डिस, जॉन्डिस के केस में क्या होता है? सबसे पहले तो हमारा लीवर जो है जॉन्डिस में इफेक्ट हो जाता है, उस पर प्रभाव पड़ता है। स्किन एंड आईज जो होते हैं वो येलो हो जाते हैं due to the deposit of bile pigments. Bile pigments जो होते हैं उसका कलर कैसा होता है? एक तो हमने बताया था बाइल पिगमेंट्स दो होते हैं, एक बिलीरुबिन और एक बिलीवर्डिन। बिलीरुबिन जो है उसका कलर कैसा होता है? येलो, और वर्डिन का कलर कैसा होता है? ग्रीन। तो येलो कलर का जो बिलीरुबिन होता है उसके बहुत ज़्यादा डिपॉजिट हो जाने से हमारे बॉडी में वो नहीं निकल पाता है, जो कि उसका सिक्रेशन बहुत ज़्यादा उसमें हो ज-, रहता है, उसका सिक्रेशन जो है वो बाइल वहीं पे रह जाता है, जबकि बॉडी के एक पार्ट से दूसरे पार्ट पे नहीं निकलता। जैसे कि हमारा ये गॉल ब्लैडर है, गॉल ब्लैडर जो ये यहाँ पे नीचे निकलेगा तो ये जो है यहाँ पे डिपॉजिट हो जाता है, ये बाहर नहीं निकलता है, ये पूरा यहीं पे डिपॉजिट हो जाता है, जिसके कारण से हमारा स्किन और आइज़ का जो कलर होता है वो येलो पड़ जाता है। फिर बात करें कि वॉमिटिंग, वॉमिटिंग हमें किस केस में होता है? जैसे कि हमने कुछ खराब खाना खा लिया तो हमारे जो बॉडी होता है, हमारा जो पेट होता है वो मेडुला को, हमारे ब्रेन में जो पार्ट है मेडुला, उसका तो नाम सुना ही होगा, तो ये मेडुला को स्नैप्स मतलब आवेग भेजता है या सूचना भेजता है, जिससे कि मेडुला एक्टिव होता है और वॉमिटिंग हो जाता है। तो ये जॉन्डिस जो होता है, ये वॉमिटिंग जो होता है वो स्टमक में बहुत ज़्यादा वो हो जाने के कारण होता है। फिर this reflex action is control by the vomit centre in the medulla.
जैसे कि किसी को अगर हम वोमिटिंग करते देखते हैं तो हमको भी वोमिटिंग आ जाती है, या फिर कुछ गंदा स्मेल सूंघ लिया तो फिर उसके कारण से वो किस कंडीशन में, तो हमारा मेडुला जो होता है वो वाला पार्ट एक्टिव हो जाने के कारण होता है। तो जॉन्डिस देख लिया, वो बाइल पिगमेंट के डिपोजिशन हो जाते हैं वहीं पे, तो गॉल ब्लैडर में ही, तो उसके कारण हमारा स्किन और आइज जो होता है वो येलो पड़ जाते हैं, जिसके कारण जॉन्डिस हो जाते हैं। इसमें हमारा सबसे पहले इफेक्ट होने वाला जो पार्ट है बॉडी का वो है लीवर। फिर बात करें diarrhea के केस में, diarrhea के केस में देखते नहीं है कि वो जो bowel movement जो होते हैं वो इंक्रीज हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा पानी पानी जैसा हमको बार बार टॉयलेट जाने की ज़रूरत पड़ती है, तो वही है abnormal frequency of bowel movement and increase liquidity of the faecal disorder discharge, faecal discharge के कारण होता है। Constipation, Constipation में वही जो बॉवेल होते हैं उसके मूवमेंट जो होते हैं वो इरेगुलर हो जाते हैं। जैसे कि हम कोई मैदा का सामान खा लेते हैं, उसके कारण जो हमारे colon वाले पार्ट होते हैं उसमें जाके वो चिपक जाता है, जो कि उस बॉवेल का जो मूवमेंट है वो इरेगुलर करवा देता है। तो इसी कारण Constipation, जैसे हम खूब पानी पीते हैं फिर जैसे लगता है आता तो है आता नहीं, उसी कारण से होता है। तो Constipation जो है वो colon वाले पार्ट में जाके चिपक जाते हैं, मैदा वगैरह का जो सामान खाते हैं वो। फिर देखिए इनडाइजेशन, इनडाइजेशन का मतलब से आपको इनडाइजेशन का मतलब समझ में तो आता होगा। इनडाइजेशन मतलब अपच, मतलब भोजन का अच्छे से पचना नहीं होता है उसमें। The causes of indigestion are inadequate enzyme secretion, anxiety, food poisoning और over eating and spicy food. जैसे कि हम कोई स्पाइसी food खा लिए या कुछ ज़्यादा खाना खा लेते हैं, या फिर food poisoning वाला खाना खाएं, या एंजाइटी की प्रॉब्लम है हमें, और फिर एंजाइम के सिक्रेशन के जो रेगुलरिटी नहीं होती है, इरेगुलर हो जाने से कारण उसमें भी कोई डिफेक्ट, एंजाइम के सिक्रेशन में भी कोई डिफेक्ट आ जाता है, उसके कारण हमारे बॉडी में इनडाइजेशन होता है। तो हमने देख लिया जो ये डिसऑर्डर वाला digestive system में जो डिसऑर्डर होते हैं ये हमने देखा। तो इन्फ्लामेशन जो है इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट मतलब आंतें गुहा में के, कैसे हो सकता है, तो वो जो है बैक्टीरिया, वायरल एंड फिर पैरासाइट्स के इन्फेक्शन के कारण होता है जॉन्डिस। फिर इसमें देखते हैं digestive system में जो हो जाता है डिसऑर्डर, उसमें से आता है jaundice, vomiting, diarrhoea, constipation and indigestion. Jaundice वो बाइल पिगमेंट के डिपोजिशन के कारण, वोमिटिंग मेडुला सेंटर के मेडुला सेंटर एक्टिव हो जाते हैं, और diarrhea, diarrhea के केस में बहुत ज़्यादा ये फिकल डिस्चार्ज हो जाता है, जिसके कारण बहुत पानी पानी जैसा आने लगता है, ये एबनॉर्मल हो जाता है, एबनॉर्मल bowel movement जो होता है वो एबनॉर्मल हो जाता है। और फिर Constipation में, कब्ज में bowel movement occur irregularly and indigestion. Indigestion, the cause of indigestion are inadequate enzyme secretion, anxiety, food poisoning, overeating and spicy food. ये सब खाने के वजह से हमें इंडाइजेशन हो जाता है। Thank you all of you. हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आज के क्लास में हम लोग इतना ही पढ़ेंगे।